अगर आज के समय में बनी होती तो बेस्ट फिल्म फोर नेस्टल इंटिग्रेशन के लिए नेशनल लवाड जीच जाती लेकिन कोई बात नहीं दिस दौर में आई थी तब भी अचीवमेंट में कोई कमी नहीं थी अमिताब बच्चन को इसके लिए उनके करियर का पहला फिल्म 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 बेस्ट एक्टर आवर्ड मिला था और लक्षमी कांद पैरिलल की जोडी को बेस्ट में डिर्क्टर का जिस साल रिलीज हुई उस साल की सबसे अधा कमाई करने वाली फिल्म नहीं इसके कैची गान और वन लाइनस ने इंडिया मसाला फिल्मों के लिए नया ट्रेंसिट कर दिया कहा जाता है इंडिया से ज्यादा बड़ी हिट वेस्ट इंडीज में हुई थी लेकिन इसके बनने का प्रसेस ऐसा था कि फिल्म कंप्लीट हो गई रैट्टर को पता ही नहीं है उसके बेटे ने बताया तब जाके उन्हें बता चला इसकी मेकिंग के ऐसे ऐसे मेजार किस्ते हैं कि बईया दिन बन जाए लिखते वक्त फिल्म में मिताब बचने किरदार का नाम दा एंथनी फर्नांडेस मनमोंदेसाई म्यूजिक के लिए लिए लक्ष्मी कान प्यारे लाल और लिड को म्यूजिक अरेंजर हुआ करते थे एंथनी गौंजालवेस लक्ष्मी कान प्यार लाल ने उन्हीं से संगीत की तालीम ली थी उन्हें ट्रिब्यूट देने के लिए हीरो का नाम बदलकर एंथनी गौंसालवेस कर दिया गया मनमोंदेसाई बड़े मस्त मौला आदमी थे जिसके साथ भी फिल्म करते थे कहते कोई ताली करें के सेट पर मत आना गया कोई सतीजीत रेक की फिल्म लहीं है एकदम इंप्रॉंट्टू सूट करेंगे उन्हें फिल्मों की आइडिया भी कुछ ऐसी आया करते थे एक बार स्क्रीन प्ले राइटर प्रयाग राज अपन फिल्म मराने की कहानी डिसकस करते रहे प्रयाग की चुट्टी कैंसल गर अगले तीन दिन में फिल्म की कहानी तयार कर वाली फिल्म आ गरे लगजा का स्टोरी आइडिया उन्हें अपने बेटे के स्कूल में आया था जहां उन्होंने कुछ बच्चों को स्केटिंग करते वे देखा था उसकी बाद उन्हें अगले साथ दिनों में उसकी विकाहनी त्यार कर वाली अमर अगबर एंथनी में विनोत खना एक करेक्टर के अपूजिट कोई हिरोईन नी रखी कही थी मन्मोहन दिसाई को लगा कि विनोत का करेक्टर थोड़ा सीरियस टाइप का है इस मन्मोहन दिसाई अमर अगबर एंथनी और परवरिष की सूटीग एक साथ एक ही स्टूडियो में कर रहे थे दोनों फिल्मों के काश भी लबग एक सीरी वो चाहते थे कि दोनों फिल्म को जलसर्जर्द रिलीज किया जाए पहले वो परवरिष का एक सीर्स सूट करते फिर अमरकबर का सारी की सारी तैयारी धरी रह गई जब साल 1975 में इवर्जेंसी लग गई मनमोहन की फिल्में अटक गए इसी का नातीजा रहा कि 1977 में उनकी एक के बाद एक चार फिल्में रिलीज हुई उन्हें ने कहा मैं इसे बस एक ही रोल दे सकता हूँ चिकन रोल इसके कुछ ही साल बाद वो अमिताब के साथ फिल्म अमर अगबर एंथनी में काम कर रहे थे सेट पर मिताब को बताया गया कि फिल्म में उनका एक मीरर सीन है जहां उन्हें आईने में देखकर डायलोग बोलना है मनमोहन ने मिताब को स्क्रिप्ट थमाई और दूसरे फिल्म की शूटिंग करने चले गया डायक्टर का बेट करते करते काफ़ी टाइम हो गया असिस्टन डायक्टर ने कहा सर सारा सेट अप तैयार है आप सीन शूट कर लिजे अब मिताब ने डायलोग याद करने की बजाए इस सीन को इंप्रोवाईज करने का सोचा और डायक्टर के बगार ही वो सीन शूट कर लिया गया मनमोहन देशरे की एक आदत थी वो जनता का रियाक्शन देखने के लिए उनके साथ थीटरें बैक्टर फिल्में देखते थे जैसे ही कोई वीच में उठ्टा और वो से रोग देते थे कई बाद तो नौबत हाथा पायता गारी थी अमरक बर एंथनी का प्रीमियर चल रहा था फिल्म का स्टार कास और इंडस्ट्री के जाने माने लोग बैक्टर फिल्म देख रहा थे जैसे ही वो आइने वाला सीम खत्म हुआ मनमुहन खुदी उठकर बाहर निकरने लगे और मिताबर सुचा कहां गरबढ़ हो गई भागते वागते उनके पास पहुचे पुछा क्या हुआ मनमुहन ने बोला अब से मेरी सभी फिल्मों में तुम काम करोगे इसी फिल्म के साथ मनमुहन दे साई डायेटर के साथ प्रोडूसर भी बन गए थे और फिल्में बनाई नसीब, देश प्रेमी, कूली, मर्द और तुफान सब में बच्चन फिल्मों से जोड़ी और धियासी खबरे देखने के लिए देखते रहेए दिललनेंटॉप.com मैं हूँ श्वेत आंक